आप लोगों ने एक संगठन के बारे में सुना होगा जिसका नाम है संयुक्त राष्ट्र, जिसे आप लोग यूनाइटेड नेशंस के नाम से भी जानते हैं, यूएन की बात कर रहा हूँ। इसके द्वारा एक रिपोर्ट अभी हाल ही में जारी की गई है और इस रिपोर्ट में कहा गया है कि दुनिया की आबादी इस समय 8 अरब हो चुकी है, 8 billion हो चुकी है। और संयुक्त राष्ट्र ने यह भी कहा है, यह भी अनुमान लगाया है कि 2030 तक वैश्विक आबादी करीब 8.5 अरब पहुंच जाएगी। और यह भी कहा गया है कि 2050 तक दुनिया की जनसंख्या 9.7 अरब हो जाएगी और सन 2100, वर्ष 2100 तक ये 10.4 अरब होने की संभावना भी जताई है। और एक बात तो आप भी जानते हैं कि कोई देश किसी क्षेत्र में प्रगति कर रहा हो या नहीं, विकास कर रहा हो या नहीं, लेकिन जनसंख्या बराबर बढ़ रही है। आप लोग देखिए, चाइना जो हमारा पड़ोसी है, अभी आप देखते हैं कि जनसंख्या में सबसे बड़ा देश है चाइना, भारत दूसरे नंबर पर आता है। लेकिन कई रिपोर्टों की बात माने तो ऐसा कहा जा रहा है कि 2030 के पहले भारत जनसंख्या के मामले में चाइना को पीछे छोड़ देगा। और जनसंख्या को रोकने के लिए आप देख रहे होंगे सरकार की तरफ से कानून बनाने की मांग भी की जा रही है, कानून बनाने की बात भी हो रही है। और एक कानून लाने के बाद कितनी जनसंख्या रुकेगी ये तो कानून लागू होने के बाद ही मालूम चलेगा। लेकिन मुझे लगता है कि आपने देखा है कि चाइना ने वन चाइल्ड पॉलिसी लाया था, फिर टू चाइल्ड पॉलिसी, अब थ्री चाइल्ड पॉलिसी की बात होने लगी है। तो देखिए, कोई नियम कानून लाकर कोई किसी भी क्षेत्र में पूरी तरह से सफल हो जाना, सफलता पा लेना बड़ा मुश्किल रहता है। लेकिन आप देखिए, लोगों को जागरूक कर कर, उन्हें आप देखिए शिक्षा देकर जरूर आप देखते हैं कि, कि एक तरह से जनसंख्या पर नियंत्रण पाया जा सकता है। आप लोग गरीब देखो देशों को देखिए, जहां शिक्षा नहीं है, कम लोग शिक्षित हैं, उस क्षेत्र को देख लीजिए, सबसे ज्यादा जनसंख्या आप लोगों को वहीं देखने को मिलती है। और जहां जो देश आप देखते हैं पढ़े लिखे लोग रहते हैं, पढ़े लिखे परिवार रहते हैं, वहां आपने देखा होगा कि कम ही बच्चे एक तरह से पैदा किए जाते हैं। ये आप लोगों ने नॉर्मल अपने आसपास जरूर देखा होगा। एक शिक्षित परिवार को आप लोग देख लीजिए, अब अपवाद छोड़ दीजिए, अपवाद, अपवाद हो सकता है कि शिक्षित परिवार होने के बाद भी उसके अधिक बच्चे हों, लेकिन अधिकतर मामले की बात हो रही है, पढ़े लिखे परिवारों में कम ही बच्चे आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन जो आप देखिए शिक्षित नहीं होंगे, गरीब नहीं, गरीब होंगे, उनके घर में आप देखते होंगे कि अधिक बच्चों की संख्या देखने को मिलती है।
तो इस रिपोर्ट के बारे में एक ओवरव्यू हम लोग देख लेते हैं। और इस तरह का संगठन कभी चर्चा में रहता है, कोई रिपोर्ट जारी करता है तो उस संगठन के बारे में आप लोग एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा, क्योंकि इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लीजिए आप लोग। हर साल आप देखिए राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और इस तरह की रिपोर्ट के आंकड़े आप लोग मुख्य परीक्षा के आंसर राइटिंग में भी उपयोग कर सकते हैं। या आप देखिए कि आप लोग निबंध लिख रहे होंगे, वहाँ भी ये फैक्ट, ये आंकड़े उपयोग में आ सकते हैं। तो देखिए एशिया में सबसे ज़्यादा जनसंख्या आपको देखने को मिलती है, ये एशिया दिखाई दे रहा है। और इसमें आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है। और हमारे पड़ोसियों में देखें तो ये आप देखेंगे श्रीलंका हो गया, या आप देखते हैं मन्नार की खाड़ी है, पाक जलडमरू आपको भारत श्रीलंका के बीच देखने को मिलेगी। ये पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान, ऊपर चाइना, नेपाल, यहाँ आप देखते हैं कि भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार, ये सभी हमारे पड़ोसी देश हैं। और चाइना आप देखते हैं जनसंख्या में सबसे बड़ा देश है। और लद्दाख की सीमा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, पांच राज्यों की सीमा हमारी लगती है चाइना से। ये भी आप लोग याद रखिएगा। और जब भी आप लोग कोई देश के साथ अपने संबंध देखते हैं ना, और कोई किसी भी कारण से वो देश चर्चा में रहता है, तो उससे हमारे राज्यों की किन किन राज्यों की सीमा लग रही है, कितने राज्यों की किन राज्यों से सीमा लग रही है, इस तरह की सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा। ये नॉर्मल क्वेश्चंस रहते हैं, कई बार पूछ भी लेते हैं। तो आप देखेंगे कि संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष के अनुसार विश्व भर में मानव आबादी 8 अरब तक पहुंच गई है। और 2022 के आंकड़ों के अनुसार दुनिया की आधी से अधिक आबादी एशिया में रहती है। और चीन और भारत की मिलाकर अगर आप देखें तो 1.4 बिलियन से अधिक लोगों के साथ दो सबसे अधिक आबादी वाले देश हैं। पहले पर आप देखते हैं चाइना, दूसरे पर भारत देखने को मिलेगा। और भारत में सबसे ज्यादा किस राज्य में जनसंख्या है ये आप लोग बताइएगा। अगर हम लोग जनसंख्या वृद्धि की प्रवृत्ति देखें तो समग्र जनसंख्या वृद्धि दर में कमी आई है। संयुक्त राष्ट्र की बात माने तो इसने कहा है कि वैश्विक जनसंख्या को 7 अरब से 8 अरब तक पहुंचने में 12 साल लगे हैं और 2037 तक 9 अरब पहुंच, तक पहुंचने में इसे लगभग 15 साल लगेंगे। और यह इंगित करता है कि वैश्विक जनसंख्या की समग्र विकास दर में दर धीमी हो रही है। यहाँ अगर आप लोग रीजनिंग पढ़ते होंगे, मैथ पढ़ते होंगे, तो आप लोग बेहतर समझ गए होंगे किसकी बात हो रही है। यानी कि इनका कहने का मतलब यह है कि 7 अरब से 8 अरब होने में कितना समय लगा है, 12 साल का समय लगा है जनसंख्या 7 से 8 अरब होने में। लेकिन 8 से 9 अरब होने में 15 साल का समय लगेगा, यानी कि ज्यादा समय लगेगा। तो आप देखेंगे जनसंख्या वृद्धि में कमी आ रही है, ठीक है। जो 12 साल में काम हो गया था उसके लिए अब 15 साल लगेंगे, 3 साल का ज्यादा समय लगेगा।
और संयुक्त राष्ट्र की जनसंख्या रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि वैश्विक जनसंख्या वर्ष 1950 के बाद से अपनी सबसे धीमी दर से बढ़ रही है और जो वर्ष 2010 में एक प्रतिशत से कम रही है। एक उदाहरण और आप लोगों को बता देता हूं। अब आप मान लीजिए कि आपके क्षेत्र में पहले पांच परिवार रहते थे और उनके आप देखिए कि हर परिवार का आप देखिए माँ माँ बाप में पाँच से छः बच्चे पैदा हुआ करते थे, लेकिन अब आप देखिए वो पढ़ा लिखा हो गया समाज, लेकिन फिर भी आप देखेंगे कि वो पांच परिवार के पचास बच्चे हो गए थे। अब वो पचास बच्चों की भी तो शादी हुई होगी, तो आप देखेंगे कि वो अगर दो दो ही पैदा करेंगे छः छः की जगह, तभी जनसंख्या बढ़ेगी ही। तो उसी की बात हो रही है एक तरह से। संयुक्त राष्ट्र की जनसंख्या रिपोर्ट में कहा गया है कि वैश्विक जनसंख्या वर्ष 1950 के बाद से अपनी सबसे धीमी दर से बढ़ रही है और जो वर्ष 2020 में एक प्रतिशत से भी कम रही है। और विश्व की जनसंख्या वर्ष 2030 में लगभग 8.5 मिलियन और 2050 में 9.7 मिलियन तक होने की पहुंचने की संभावना है। और इससे वर्ष 2080 तक लगभग 10.4 बिलियन के साथ उच्च स्तर पर पहुंचने और 2021 तक यानी कि वर्ष 21 तक उसी स्तर पर बने रहने की अनुमान भी है। अब आप देखेंगे जो पीछे लोग बूढ़े हो जाएंगे वो मरेंगे भी तो उनकी भी तो डेथ होगी। संयुक्त राष्ट्र की बात माने तो इसने ये भी कहा है कि वैश्विक आबादी में 60 प्रतिशत ऐसे क्षेत्रों में रहते हैं जहां प्रजनन दर प्रतिस्थापन स्तर से नीचे है। और 2000 आप देखें 1990 में 40 प्रतिशत ऐसे क्षेत्रों में रहते थे जहां प्रजनन दर प्रतिस्थापन स्तर से नीचे थी। और गरीब देशों में उच्च प्रजनन स्तर है। जो आपको बताया ना कि जो गरीब परिवार होते हैं, देशों को आप लोग परिवार में समझ लीजिए, और अशिक्षित होते हैं, पढ़े लिखे नहीं होते हैं, उनमें प्रजनन दर अधिक है। उच्चतम प्रजनन स्तर वाले देश प्रति व्यक्ति सबसे कम आय वाले होते हैं। और 2050 तक वैश्विक जनसंख्या में अनुमानित वृद्धि के आधे से अधिक की वृद्धि इन आठ देशों में केंद्रित होगी। कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, मिस्र, इथोपिया, भारत, नाइजीरिया, पाकिस्तान, फिलीपींस और संयुक्त गणराज्य तंजानिया। और उप सहारा अफ्रीका के देशों द्वारा 2050 तक प्रत्याशित वृद्धि में आधे से अधिक का योगदान किया जाने की संभावना है। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन कई देशों में अब विकास का चालक है और इसे हम 2020 में दो सौ इक्यासी मिलियन लोगों के अपने जन्म के देश के बाहर रहने के रूप में देख सकते हैं। यानी कि भारत में जन्म हुआ लेकिन रह रहे हैं किसी और देश में बाहर। भारत, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका सहित सभी दक्षिण एशियाई देशों में हाल के वर्षों में उच्च स्तर का प्रवास देखा गया है। और अब आप देखिए कि ऐसा भी समय आने लगा है कि भारतीय मूल के लोग प्रधानमंत्री बन रहे हैं, राष्ट्रपति बनेंगे, उप प्रधानमंत्री बन रहे हैं, उपराष्ट्रपति बन रहे हैं। अभी ऋषि सुनक आपने देखा है, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने हैं, भारतीय मूल के रहे हैं, भारत से इनका संबंध रहा है, इनके माँ बाप का, इनके परिवार का आप कहने का मतलब है, आप समझ रहे हैं।
और बाहर जाते हैं उन्हीं की बात हो रही है। और अरब देशों में आप लोग देख लीजिए, खाड़ी देशों में लाखों लोग रहते हैं। अमेरिका में आप देख लीजिए लाखों लोग रहते हैं भारतीय। भारत की जनसंख्या की बात करें तो स्थिर होती जनसंख्या वृद्धि। संयुक्त राष्ट्र की बात माने तो भारत की प्रजनन दर प्रति महिला 2.1 जन्मों तक पहुंच गई है, अर्थात प्रतिस्थापन स्तर की प्रजनन क्षमता में और भी गिरावट आ सकती है। और भारत की जनसंख्या वृद्धि स्तर होने के बावजूद अभी भी 0.7% प्रति वर्ष की दर से बढ़ रही है और 2023 तक इसकी आबादी दुनिया के सबसे अधिक आबादी वाले देश चीन से अधिक होने की संभावना है। अब इसमें तो 2023 में कहने लगा। और संयुक्त राष्ट्र के अनुसार चीन की जनसंख्या अब बढ़ नहीं रही है और 2023 तक की शुरुआत में इसमें कमी आनी शुरू हो जाए हो सकती है। और विश्व जनसंख्या संभावना 2022 ने चीन की 1.426 बिलियन जनसंख्या की तुलना में 2022 में भारत की जनसंख्या 1.412 बिलियन होने का अनुमान लगाया है। और 2048 तक भारत की आबादी चरम स्थिति के साथ 1.7 बिलियन तक पहुंचने की संभावना है। फिर सदी के अंत तक आप देखेंगे गिरावट के साथ इसके 1.1 बिलियन तक पहुंचने की संभावना है। और दुनिया में किशोरों की सबसे अधिक आबादी की बात करें तो U N P F P A के अनुसार 2022 में भारत की 68% आबादी 15 से 64 वर्ष के बीच की है और जबकि 65 वर्ष और उससे अधिक आयु के लोगों की आबादी 7% है। देश में 27% से अधिक लोग 15 से 29 वर्ष की आयु के हैं और दो सौ तिरपन मिलियन के साथ भारत दुनिया की सबसे अधिक किशोर आबादी देखने को मिलेगी 10 से 19 वर्ष की। और वर्तमान में भारत में किशोरों और युवाओं की संख्या सर्वाधिक है। अगर आप देखिए युवाओं का अगर लाभ उठा सके, इनका इन्हें आप देखिए रोजगार, कौशलता, शिक्षा प्रशिक्षण दिया जा सके तो आप देखिए इसका लाभ उठाया जा सकता है। अगर ये नहीं किया तो यही आबादी भारत के ऊपर बोझ बनने बनने लगेगी। भारत की जनसंख्या वर्तमान में समय में यूथ बल्ज बल्ज किसी देश की युवा परंपरागत रूप से 16 से 25 या 16 से 30 आयु की जनसंख्या और अनुपात में अपेक्षाकृत अधिक वृद्धि देखी जा रही है और 2025 तक यह ऐसी ही बनी रहेगी और 2030 तक भारत के सबसे ज़्यादा युवा जनसंख्या वाले देश बने रहने की संभावना भी है। अब संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष की बात कर लेते हैं, उससे पहले संयुक्त राष्ट्र के बारे में बात कर लेते हैं, यूएन की बात कर रहा हूँ। और इसकी बात करें तो आप देखेंगे 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। किसकी? यूएन की। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ देखने को मिलेगा? इसके इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा कहाँ है? न्यूयॉर्क यूएसए में। और इसमें एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं वर्तमान में, दो पर्यवेक्षक राज्य भी इसमें शामिल हैं। और संयुक्त राष्ट्र महासभा का एक सहायक अंग है और संयुक्त राष्ट्र का इसके यौन और तथा प्रजनन स्वास्थ्य संबंधी एजेंसी के रूप में काम करता है U N P का जनादेश संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद द्वारा स्थापित किया गया है। और इसकी स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ सड़सठ में ट्रस्ट फंड के रूप में स्थापित किया गया था और इसका परिचालन वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में शुरू हुआ था। और इसे वर्ष उन्नीस सौ सतासी में आधिकारिक तौर पर संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष नाम दिया गया, लेकिन इसका संक्षिप्त नाम U N P F U N F P A जनसंख्या गतिविधियों के लिए संयुक्त राष्ट्र कोष को भी बरकरार रखा गया। और इसके उद्देश्य की बात करें तो U N F P A प्रत्यक्ष रूप से स्वास्थ्य संबंधी सतत विकास लक्ष्य तीन और शिक्षा संबंधी लक्ष्य चार और लिंग समानता संबंधी लक्ष्य पाँच के संबंध में काम करता है। और ये सतत विकास लक्ष्य भी आप लोग याद रखिएगा, ये भी आप देखिए हर जगह काम आते हैं, चाहे प्रीलिम्स की बात कर लीजिए, मुख्य परीक्षा की बात कर लीजिए, निबंध की बात कर लीजिए, आप देखिए यहाँ तक इंटरव्यू में भी पूछ लेता है। और वित्त पोषण की बात करें कि इसे चलाने में जो पैसा खर्च होता है वो कहाँ से आता है, तो संयुक्त राष्ट्र की बजट द्वारा समर्थित नहीं है ये। इसके बजाय यह पूरी तरह से दाता सरकारों और अंतर सरकारी संगठनों, निजी क्षेत्रों और आम लोगों के स्वच्छ के योगदान द्वारा इसका वित्त पोषित होता है, इसका खर्च फर्च चलता है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। तो इस तरह की कोई रिपोर्ट निकलती है तो एक ओवरव्यू आप लोग रख लिया करिएगा, ठीक है। और बताइए किसी पर किसी और टॉपिक की बात करनी हो तो उसे भी हम लोग समझ लेंगे, बात कर लेंगे।